तो दोस्तों, आज मैं 2024 में रिलीज़ हुई मूवी स्त्री के पार्ट टू को हिंदी में एक्सप्लेन करने वाला हूं। तो चलो बिना किसी देरी की वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो मूवी के स्टार्टिंग में हमें दिखाया जाता है कि जो स्त्री है वो चंदेरी छोड़कर जा रही है एंड उसके जाने के बाद सरकटा चंदेरी में आ गया है। आखिर ये सरकटा कौन है, इसका स्त्री से क्या रिलेशन है, इसके बारे में मैं आपको वीडियो में आगे बताऊंगा, तो वीडियो के एंड तक ज़रूर बने रहिएगा। अब सरकटा चंदेरी में आ चुका है और वो एक लड़की को गांव से उठाकर ले जाता है, मगर गांव वाले को इसकी भनक तक नहीं थी। और अगले सीन में हमें दिखाया जाता है कि विक्की स्त्री के जाने के बाद श्रद्धा की यादों में खोया हुआ है। तो दोस्तों, इस वीडियो में मैं श्रद्धा कपूर को श्रद्धा ही बोलूंगा क्योंकि उनके कैरेक्टर का नाम इस मूवी में हमें नहीं बताया गया है। एक दिन रुद्र भैया के पास एक चिट्ठी आती है जिसमें सरकटे के बारे में लिखा होता है, मगर ये पता नहीं होता कि वो चिट्ठी किसने भेजी है। रुद्र भैया उस चिट्ठी को सिर्फ देखते हैं और पढ़ते नहीं है और उसे रख देते हैं। अब अगले सीन में हमें ये दिखाया जाता है कि बिट्टू की एक गर्लफ्रेंड बन चुकी है जिसका नाम है चिट्टी, और वो रात में विक्की के साथ अपनी गर्लफ्रेंड के घर गया हुआ है। मगर जब विक्की और बिट्टू चिट्टी के घर से जा रहे होते हैं तभी चिट्टी को लेने सरकटा आ जाता है और वो चिट्टी को लेकर चले जाता है। ये देखकर बिट्टू और चिट्टी हैरान हो जाते हैं और चिट्टी को ढूंढने लगते हैं। तभी गांव के सारे मर्द वहां पर इकट्ठा हो जाते हैं और साथ मिलकर चिट्टी को ढूंढने लगते हैं, मगर चिट्टी नहीं मिलती। तभी विक्की को श्रद्धा दिखाई देती है और उसके पीछे पीछे वो हवेली में चले जाता है। वहां श्रद्धा को देखकर वो बहुत खुश हो जाता है क्योंकि बहुत दिनों बाद उसने श्रद्धा को देखा था। श्रद्धा बताती है कि गांव में एक सरकटा नाम का दानव आ चुका है जो कि महिलाओं को लेकर जा रहा है। अब ये बात विक्की जाकर रुद्र भैया, बिट्टू और गाँव वालों को बता देता है और गाँव वाले विक्की की बात पे भरोसा कर लेते हैं। अब विक्की और बिट्टू रुद्र भैया के घर चले जाते हैं और वो चिट्ठी पढ़ने लगते हैं और इससे हमें ये पता चलता है कि बहुत साल पहले चंद्रभान नाम का एक आदमी हुआ करता था जो कि चंदेरी में रहता था और वो चंदेरी का मुखिया था और वो बहुत ज्यादा अय्याश और महिलाओं को बुरी नजरों से देखा करता था और वो अपने दोस्तों के साथ एक तबायब का मुजरा अक्सर देखा करता था। मगर जब तबायब ने शादी करने की कोशिश करी तो चंद्रभान एंड उसके आदमियों ने उसकी छोटी बच्ची के सामने ही उस तबायब को मार दिया और जब तबायब की आत्मा स्त्री बनकर आई तो उसने चंद्रभान और उसके लोगों के गले को काट कर जमीन में दफना दिया। अब वही चंद्रभान सरकटे के नाम से जाना जाता है जो कि अब महिलाओं को लेकर जा रहा है। अब विक्की और बिट्टू जनक को लेने दिल्ली पहुंच जाते हैं जो कि दिल्ली में रहकर यूपीएससी की तैयारी कर रहा होता है। और वहां पर हमें ये पता चलता है कि जना जिसके साथ रह रहा है वो वरुण धवन है, यानी कि भेड़िया। अगर आप लोगों ने भेड़िया मूवी देखी है तो आप जान जाओगे इसमें वरुण धवन का कैरेक्टर भेड़िया था। अब ये लोग जनक को चंदेरी लेकर पहुंच जाते हैं। अब विक्की, रुद्र भैया और बिट्टू जनक को लेकर उस हवेली में चले जाते हैं जहाँ पर स्त्री को बुलाया जा सके एंड वो उनकी मदद कर सके। मगर जैसे वो उस हवेली में पहुंचते हैं तो स्त्री तो उन्हें नहीं मिलती, बट वहां पर सरकटा आ जाता है जिसे देखकर ये चारों डर जाते हैं और वहां से भाग जाते हैं।
मगर सरकटा उनका पीछा करते करते गांव में आ जाता है और इन चारों को मारने लगता है। तभी श्रद्धा आ जाती है और इन चारों को बचा लेती है। मगर यहाँ पर हमें ये पता चलता है कि श्रद्धा की शक्तियां बहुत ही कम है और सरकटा आसानी से श्रद्धा को हरा रहा है। मगर थोड़ी देर बाद सरकटा वहां से चले जाता है और श्रद्धा बताती है कि सरकटा यहाँ की महिलाओं को लेकर जा रहा है ताकि वो उनकी बलि दे सके और शक्तिशाली बन सके और स्त्री को बुलाकर फिर से उसे मार सके। श्रद्धा विक्की को बताती है कि तुम्हें सरकटे के सीने में चाकू मारना होगा जिससे तुम उसे हरा सकते हो। विक्की श्रद्धा की बातें सुनकर तैयार हो जाता है और सरकटे को वापस बुलाने के लिए रुद्र भैया गांव में एक नाचने वाली को बुलाते हैं जिसका नाम होता है शमा। शमा जो कि रुद्र भैया की पुरानी दोस्त होती है। तो रुद्र भैया के कहने पर शमा चंदेरी आकर डांस करने को राजी हो जाती है। जब शमा चंदेरी में आकर अपना डांस शो करने लगती है तभी वहां पर सरकटा आ जाता है और पूरे पुरुषों को अपने वश में कर लेता है और शमा को अपने साथ लेकर चले जाता है और विक्की कुछ भी नहीं कर पाता। अब गांव भर में सिर्फ विक्की, रुद्र भैया और जना ही ऐसे तीन लोग थे जिन्हें सरकटे ने अपने वश में नहीं किया था और गांव की सारी महिलाएं। अब गांव के सारे मर्द घरों की महिलाओं को घर में बंद करके रखते थे क्योंकि वो सारे मर्द सरकटे के वश में थे। अब रुद्र भैया, विक्की और जना जब फिर से उस चिट्ठी को पढ़ते हैं तो उन्हें पता चलता है कि ये जो चिट्ठी आई थी वो भोपाल से आई थी और उसमें एक पागल खाने का एड्रेस है। और जब ये तीनों भोपाल जाते हैं और उस पागल थाने में पहुंचते हैं तो वहां उन्हें एक आदमी मिलता है जिसने वो चिट्ठी भेजी थी। और यहाँ पर हमें ये पता चलता है कि वो आदमी पहले चंदेरी में रहा करता था और वो सरकटे का वंशज है। और यहाँ पर हमें Akshay Kumar का cameo देखने को मिलता है। Akshay Kumar वही पागल है जिसने रुद्र भैया को चिट्ठी भेजी थी। Akshay Kumar यहाँ पर बताता है कि सरकटे को कोई भी मर्द और कोई भी नारी नहीं मार सकता। सरकटे को सिर्फ आधा मर्द और आधी महिला ही मार सकती है, यानी कि अर्धनालेश्वर। अब ये तीनों चंदेरी वापस चले जाते हैं और वहां पर श्रद्धा भी आ जाती है। श्रद्धा विक्की को बताती है कि मैं तुम्हारे अंदर घुसकर अर्धनालेश्वर बन जाऊंगी और हम दोनों सरकटे की दुनिया में घुस जाएंगे और वहां की सारी महिलाओं को छुड़ाकर ला लेंगे। अब ये चारों लोग उस हवेली में पहुंच जाते हैं जहां से सरकटे की दुनिया में जाया जा सकता है। अब श्रद्धा विक्की की बॉडी में घुस जाती है और अर्धनालेश्वर बन जाती है और सरकटे की दुनिया में घुस जाते हैं। और वहां जाते ही गांव की सारी महिला इन्हें दिख जाती है, मगर वो महिलाएं सरकटे के वश में थी। मगर तभी वहां पर सरकटा आ जाता है और सरकटा विक्की और श्रद्धा से लड़ने लगता है और यहाँ पर बहुत जबरदस्त लड़ाई होती है और सरकटा श्रद्धा को मारने ही वाला होता है कि तभी भेड़िया आ जाता है और श्रद्धा को बचा लेता है। अब ये तीनों मिलकर सरकटे से लड़ने लगते हैं और सरकटा इन तीनों को हरा देता है और सरकटा श्रद्धा को मारने ही वाला होता है कि तभी स्त्री आ जाती है और श्रद्धा को बचा लेती है। स्त्री बहुत ही आसानी से सरकटे के साथ लड़ रही थी और वो एक तलवार से सरकटे के सर को काट देती है और उसे फिर से मार देती है। और यहाँ पर हमें पता चलता है कि स्त्री की जो बेटी थी वो श्रद्धा ही है, जो कि अब बड़ी हो चुकी है। अब चंदेरी गांव से सरकटे का आतंक खत्म हो चुका है और श्रद्धा विक्की को बताती है कि स्त्री की जो बेटी थी वो मैं ही हूँ। विक्की ये सुनकर हैरान हो जाता है, मगर वो श्रद्धा से प्यार करता था तो वो उसे फिर से जाने देता है। तो दोस्तों यहीं पर हमारी वीडियो खत्म होती है। अगर आपको वीडियो पसंद आई तो चैनल को सब्सक्राइब करके वीडियो को लाइक ज़रूर कर देना।